अम्बाला में बढ़ती डीजल और पेट्रोल की कीमतों को लेकर अम्बाला रोडवेज डिपो में ट्रांसपोर्ट फेडरेशन की कोर कमेटी ने प्रदर्शन कर सरकार और प्रशासन की खिलाब विरोज जताया और बड़ी हुई कीमतों को सरकार से वापस लेने की मांग की वहीं तालमेल कमेटी के वरिश सदस्य इंदर सिंग बधाना ने कहा कि सरकार को बड़ी हुई कीमते वापस लेकर जनता को राहत देनी चाहिए उन्होंने कहा कि इस तरह के प्रदर्शन पूरे देश भर में हो रहे हैं और साथ ही सब जगा परिवहन मंत्री और पेट्रोलियम मंत्री को ग्यापन भी सोंपे जा रहे हैं आज जो ये प्रोटेस्ट हो रहे हैं पूरे प्रदेश में ये दो गण्टे के प्रोटेस्ट हैं और पिछे भी हम तेल की जो लगातार कीमतें बढ़ रही हैं उन्हें पर एक प्रदर्शन कर चुके हैं और आज उनका ग्यापन जो है प्रेट्रोलियम मंत्री के नाम दे च जिनके पूरे हिंदुस्तान की जो मारी फेडरेशन है सभी के आवान पे ये कारिकरम है और हिंदुस्तान लेवन पे फेडरेशनों के तोर पे पेट्रोलियम मंत्री को और प्रिवान मंत्री को जो है ये यापन जाएगा और हम ये कहना चाहते हैं इसमें लाखों लाख लो लकातार विरोध परदर्शन हो रहा है और सरकार से लगातार बड़ी हुई कियमतोilot को वापस लेने की मांग की जा रही है वह बढ़ी हो लाइब विरोध परदर्शन किया गया और सरकार के खिलाफ जहिंब कर नारेबाजी की गई फिल्हाल देखना होगा कि सरकार पेट्रोल और डीजल के बढ़े हुए दामों को वापस लेती है या नहीं प्रतम तहलका के लिए अमबाला से ब्यूरो रिपोर्ट